हेलो स्टूडेंट्स, अभी हमने फर्स्ट पार्ट में इंडियन सिस्टम ऑफ नंबर्स पढ़ा था। अब हम पढ़ने जा रहे हैं इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ नंबर्स। तो देखिए, हमने नंबर से एक ले लिया है। तो देखिए, जैसे कि पीछे जो नंबर लिखा हुआ था हमने उसी अकॉर्डिंग एक नंबर लिया है। तो देखिए, सबसे पहले हम इसकी प्लेस वैल्यू देंगे। जैसे कि आपको पता है, इसकी प्लेस वैल्यू हमने यहाँ पे राइट किया है ones, that is tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh and crore. हमने पीछे टेन लाख तक पढ़ा था, अब इसमें हम करोड़ की वैल्यू भी पुट करेंगे। तो देखिए, हमने ये प्लेस वैल्यू तो हमें पता है कि इसकी प्लेस वैल्यू ये होती है, बट हम इसमें जो पीरियड्स मार्क करते हैं, जो कोमास पुट करते हैं, उनका सिस्टम इंडियन सिस्टम से थोड़ा अलग होता है। तो देखिए, जैसे कि हमने लास्ट वाले थ्री डिजिट्स का एक पीरियड बनाया, लास्ट वाले थ्री डिजिट्स का एक पीरियड बनाया, उसे हम बोलेंगे यूनिट पीरियड। जैसे कि यहाँ पे आपको लिखा दिख रहा है, लास्ट के थ्री डिजिट्स का एक पीरियड बनता है यूनिट पीरियड। इंटरनेशनल सिस्टम में या इंडियन सिस्टम में दोनों में लास्ट के थ्री डिजिट्स को यूनिट पीरियड ही बोलते हैं और उनको इकट्ठा ही एक साथ लिखते हैं। तो फिर नेक्स्ट इंटरनेशनल सिस्टम में क्या है, आगे के हम इसमें थ्री डिजिट्स को ड्रॉप करने के बाद फिर हम थ्री डिजिट्स ही लेते हैं। जैसे इंडियन सिस्टम में हमने देखा कि थ्री डिजिट्स को लेने के बाद हम टू डिजिट का एक पीरियड बनाते हैं, बट इसमें थ्री डिजिट ही बनते हैं। जैसे इंडियन सिस्टम में टू टू बनते हैं पीरियड्स, लास्ट के थ्री को छोड़कर आगे हमारे नेक्स्ट टू टू पार्ट्स में ही पीरियड्स बनते हैं, और इंटरनेशनल सिस्टम में हमेशा थ्री लास्ट के थ्री डिजिट्स को छोड़कर थ्री डिजिट्स के ही पीरियड्स बनते हैं। जैसे हमने ये वाला थ्री डिजिट्स को इकट्ठा लिखेंगे, हम इसे लिखेंगे थाउजेंड पीरियड्स। मीन्स जो इनमें वैल्यू होगी वो हंड्रेड वाली ही बोलेंगे हम इसको। जैसे लास्ट के थ्री में हमने बोला टू हंड्रेड एटी सेवन, तो इसमें भी हम इसको बोलेंगे फाइव हंड्रेड फोर्टी सिक्स, और ये थाउजेंड का पीरियड है तो thousand, five hundred forty six thousand. जो इसमें लैख की वैल्यू होती है वो हमारी काउंट नहीं होती, उसे हम हंड्रेड में ही पुट कर देते हैं, मीन्स five hundred forty six thousand. फिर नेक्स्ट हमारा टू डिजिट्स रह गए, तो उसे हम मिलियन पीरियड बोलेंगे, उसे हम बोलेंगे मिलियन पीरियड। थाउजेंड पीरियड के बाद नेक्स्ट हमारा million period, means eighty nine million five hundred forty six thousand two hundred eighty seven. इसमें जो लैख की वैल्यू होती है उसे हम हंड्रेड थाउजेंड के इक्वल मानते हैं। लैख की वैल्यू को हंड्रेड थाउजेंड मानते हैं, मीन्स फाइव यहाँ पे आ गया तो five hundred forty six thousand आ गया ये। फिर नेक्स्ट हमारा एटी नाइन मिलियन, जो उसके नेक्स्ट आएगा थाउजेंड के बाद वो हमारा मिलियन पीरियड होगा। तो देखिए हम इसमें राइट इसको कैसे करेंगे, एटी नाइन हमारा मिलियन पीरियड है तो एटी नाइन मिलियन फिर हमारा फाइव फोर सिक्स एक हमारा अलग से हमारा ये एक यूनिट सॉरी थाउजेंड पीरियड बन गया इकट्ठा, तो हम इसे लिखेंगे five hundred forty six thousand, next two hundred eighty seven, two hundred eighty seven. तो ये हमारा मेन पार्ट यही है कि इसमें थ्री डिजिट्स को हम लास्ट के थ्री डिजिट्स को ड्रॉप करके फिर नेक्स्ट थ्री डिजिट्स का एक पीरियड बनाते हैं, जिसमें हम उसको हंड्रेड के पार्ट में ही राइट करते हैं, means five hundred forty six thousand बोलेंगे इसे। फिर नेक्स्ट हमारा मिलियन का पार्ट हो जाता है। तो देखिए इसमें कोमाज कैसे पुट करते हैं, जिस अकॉर्डिंग हम पीरियड बनाते हैं उसी अकॉर्डिंग इसमें कोमाज पुट होता है। तो देखिए जैसे हमने ये नंबर राइट कर लिया ऊपर वाला, तो हमने लास्ट के थ्री डिजिट्स को छोड़ा जो हमारे यूनिट पीरियड था, फिर एक कोमा पुट किया, फिर इन थ्री डिजिट्स को छोड़ेंगे जो हमारा थाउजेंड पीरियड है, फिर एक कोमा पुट करेंगे, फिर ये हमारे टू डिजिट्स रह गए तो टू को लेंगे। अगर हमारे और डिजिट होते, जैसे हमारे यहाँ पे टू होता वन होता, तो हम थ्री डिजिट लेते, फिर कोमा पुट करते, फिर वन अकेला इसको रख देते, ठीक है। तो जितने रह जाएं उनमें हम थ्री थ्री के ही पार्ट्स बनाते हैं। ओके स्टूडेंट, तो इसमें वन लाख की वैल्यू होती है हंड्रेड थाउजेंड के इक्वल। वन लाख जो हमारा था यहाँ पे वन, जो लाख की वैल्यू है ये हमारी वन हंड्रेड थाउजेंड के इक्वल होगी, ठीक है। तो वन लाख हमारा वन थाउजेंड के इक्वल होगा, ओ सॉरी वन हंड्रेड थाउजेंड के इक्वल, और टेन लाख की वैल्यू हमारी होगी वन मिलियन। यहाँ पे देखिए ये जो टेन लाख की वैल्यू आ रही है, टेन लाख के जो हमारा ये प्लेस वैल्यू आ रही है, तो ये हमारा टेन लाख पे है, तो टेन लाख की वैल्यू यहाँ पे हमारी ये मिलियन पीरियड में आ रहा है, इसलिए टेन लाख की वैल्यू हमारी वन मिलियन हो जाती है। और हमारी जो लाख की वैल्यू है हमारी हंड्रेड मिल हंड्रेड थाउजेंड हो जाती है। ओके स्टूडेंट्स, I hope आपको समझ आ गया होगा। इफ़ आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं, या आप दोबारा से इसी वीडियो को देखेंगे एक दो बार तो आपको समझ आ जाएगा। Okay students, thank you.